पिछली दो कड़ियों में मैंने आपको शाबेज नाम की एक महिला का केस बताया था, जिसने अपने पहले जन्म का जिक्र किया था, जिसमें वो बहुत छोटी, पाँच साल की उम्र में उसका निधन हो गया था। उसके बाद एक कमेंट भी आया था कि हमने तो यही सुना था कि पास्ट लाइफ के कर्मों का असर हमारे इस जीवन पर होता है, तो शाबेज के साथ ऐसा क्यों हुआ कि उसके पहला जन्म इतना छोटा था, सिर्फ पाँच वर्ष की आयु में उसका निधन हो गया। उसके बाद एक वीडियो में मैंने आपको उसी महिला के विषय में बताया था कि वो एक बुजुर्ग महिला थी और उनका व्यवहार अब जीवन के प्रति उनका जो नज़रिया था वो बहुत ज़्यादा संकीर्ण था। वो अपनी आज़ादी में कुछ भी बाधक बनने देना नहीं चाहती थी। उन्होंने अपने पहले पति को भी एक दूसरे पुरुष के लिए छोड़ दिया। अपने बच्चों के साथ भी उन्होंने कभी बहुत आत्मिक व्यवहार नहीं किया। एक एक गहरा आत्मिक लगाव उन्हें अपने बच्चों के साथ भी कभी महसूस नहीं हुआ। और वो जो ये एक सामाजिक और आर्थिक ढांचा है जो हमें एक दूसरे के प्रति रिस्पॉन्सिबल बनाता है, एक दूसरे की अधीनता को हम स्वीकार करते हैं। जैसे बच्चे हैं, बच्चे जब आपके जीवन में आते हैं तो आप बंध जाते हैं और इसकी एवज में बच्चे भी एक तरह से आपकी अधीनता स्वीकार करते हैं और आप भी बच्चों के साथ बंध जाते हैं। तो एक ये साइकिल चलती है जिसमें हम एक दूसरे की जिम्मेवारियां उठाते हैं और इसके बदले में एक दूसरे की प्रेम पूर्वक अधीनता भी स्वीकार करते हैं। ये सामाजिक और आर्थिक ढांचा इसी तरह का है। और इसके उलट जो शाबेज का व्यवहार था वो ऐसा था कि वो किसी के प्रति अपनी जिम्मेवारी को महसूस नहीं करती थी और अपने बच्चों के प्रति भी वो अपनी जिम्मेवारी को महसूस नहीं करती थी। ये एक प्रारंभिक स्तर की आत्माओं का, जैसा कि मैंने बताया था कि प्रारंभिक स्तर की जो आत्माएं हैं जिन्होंने अभी नए नए जीवन लेने शुरू करे हैं, उस तरह की आत्माओं की तादाद इस दुनिया में सबसे अधिक है। तो उनका व्यवहार जीवन के प्रति कुछ इसी तरह का होता है। हर आत्मा का नहीं, क्योंकि वो हर आत्मा जब वो अपने रूप में आती है, अब मैं यहाँ जन्म शब्द का इस्तेमाल करूंगी तो उस पर फिर बहुत से कमेंट आएंगे, मैं जन्म नहीं, मैं यहाँ पे आप सृजन कह सकते हैं। आप एक वजूद जब आत्मा लेती है, जब अपने वजूद में आती है तब ही से उसके गुण अलग अलग होते हैं। वैसे जैसे एक बच्चे में गुण अलग अलग होते हैं, वैसे ही सोल में भी अलग अलग गुण होते हैं और उसी के मुताबिक उसका पहला जन्म निर्धारित होता है। और एक बच्चा जैसे पहली में दाखिला लेने के बाद फिर वो ए बी सी डी सीखता है, एक दो तीन सीखता है। हर बच्चे की कैपेसिटी अलग अलग है, हर अलग अलग दिशा में आगे बढ़ता है और कुछ जल्दी सीखते हैं, कुछ देरी से सीखते हैं। इसी तरह से आत्माएं हैं। अब उनका पहला बर्थ उनके गुणों के आधार पर, जिस जिन गुणों के साथ वो पैदा हुई हैं, उनका सृजन हुआ है, उसके आधार पर उन्हें मिलता है और उसके बाद वो सीखती चली जाती हैं। और जैसे कि हम मनुष्य भी इस दुनिया में कोई भी चीज़ का जब हम निर्माण करते हैं, चाहे वो लाइफलेस हो या फुल ऑफ लाइफ हो, कुछ भी हो, वो हम तब करते हैं जब वो हमारे लिए कुछ बेनिफिशियल होती है। इसी तरह से इस धरती की हर आत्मा परमात्मा को कुछ ना कुछ देने के काबिल है। सुनने में ये बात सही नहीं लगेगी, सुनने में आपको लगेगा कि ये क्या कहा जा रहा है, हम आत्माओं की क्या बिसात जो हम परमात्मा को कुछ देने के लायक हों। लेकिन हम सभी आत्माओं में परमात्मा को कुछ ना कुछ सकारात्मक देने की एबिलिटी है, काबिलियत है, इसीलिए हमारा वजूद है। वरना यूजलेस चीज का निर्माण तो हम मनुष्य भी नहीं करते। और ये जो स्मृति लोप है कि हम अपना पिछला बर्थ भूल जाते हैं, हम आत्मलोक भूल जाते हैं और उसके बाद इस धरती पर जन्म लेते हैं, क्योंकि इस पर भी एक सवाल खड़ा होता है कि ऐसा क्यों? क्योंकि अगर हमें अपना पास्ट बर्थ याद रहे, अगर हमें आत्मलोक याद रहे, तो क्या हमारा व्यवहार ज़्यादा अच्छा नहीं होगा? तब क्या हम ज़्यादा सकारात्मक तरीके से इस दुनिया में नहीं चलेंगे? ये एक सवाल है जो मन में उठता है। लेकिन ये स्मृति लोप का जो नियम है ये भी इसीलिए है कि हम अपनी पहले से ही डिसाइड, जो हमारा एक नेचर, जो हमारा एक व्यक्तित्व बन चुका है, कई जन्मों में जो हमारा व्यक्तित्व बना है, उसके आधार पर किसी कर्म के बदले में अपना रिस्पॉन्स ना क्रिएट करें। इसके लिए जैसे एक छोटा सा उदाहरण मैंने पहले भी कई बार दिया है कि जैसे एक चोर है, वो चोरी करना तो चाहता है लेकिन वो पुलिस से डरता है इसलिए नहीं करता। और एक दूसरा व्यक्ति है, वो चाहे पुलिस हो चाहे ना हो, वो करना ही नहीं चाहता इसलिए वो चोरी नहीं करता। तो स्थिति चाहे एक सी हो, ये जो दो अलग-अलग रिस्पॉन्स हैं, इसे सिखाता है ये स्मृति लोप का नियम। हमें वहां तक पहुंचना है जहां चीज हमारे सामने भी पड़ी हो लेकिन हमारी नीयत ही नहीं है चोरी करने की, ना कि उस चोर की तरह जो चोरी करना तो चाहता है लेकिन वो पुलिस से डरता है। यानी जो भी एबिलिटी हमारे अंदर डेवलप होनी है, जो भी आत्मिक उन्नति हमने करनी है, वो सही मायनों में हमारे अंदर डेवलप हो और हम बिना किसी रीजन के उस आत्मिक गुण के साथ बिहेव करें। जैसे उस चोर के लिए ये रीजन है कि पुलिस सामने खड़ी है इसलिए मैं चोरी नहीं कर रहा, तो रीजन है, ये रीजन नहीं होना चाहिए, अंदर अंतरात्मा की आवाज होनी चाहिए कि नहीं मुझे चोरी नहीं करनी इसलिए मैं नहीं करता। तो ये स्मृति लोप का नियम इसीलिए है कि हम सही मायनों में सीख सकें। और जब हम अलग-अलग रिश्तों में बंध के आते हैं तो तब हमारे लिए इन कार्मिक अकाउंट्स को चुकतू करना भी ज़्यादा इजी होता है। हमारा हर नया जन्म एक खुले भविष्य के साथ नई शुरुआत होता है और पिछले जीवन में हम क्या गलत करके आए हैं उन सबको भूल कर एक बार फिर नए कर्मों को करने का मौका हमें मिलता है। जब एक आत्मा सीखने लगती है दूसरों की जिम्मेवारी लेना, दूसरों के लिए करना, एक आत्मिक लगाव, सच्चा वाला प्यार, तब वो एक सीढ़ी और तरक्की की चढ़ती है। अगर मैं डॉक्टर न्यूटन के शब्दों में कहूँ तो उन्होंने इस बात को दो लाइनों में इस तरीके से स्पष्ट किया है कि तब उन्हें उनके छोटे पारिवारिक कोशों से दूसरी प्रारंभिक आत्माओं के साथ निकालकर प्रारंभिक आत्माओं के बड़े समूह में शामिल कर लिया जाता है। साधारण शब्दों में किया कहा जाए तो जब एक आत्मा अपने अंदर इन चीज़ों को, दूसरे की जिम्मेवारी लेना, दूसरे के प्रति सचमुच आत्मिक लगाव महसूस करना, एक दूसरे के लिए करना, जब ये सीखना शुरू कर देती है, जैसा कि अभी मैंने शाबेज के विषय में बताया, उसमें इन चीज़ों की कमी थी, वो उसका शायद दूसरा ही बर्थ था, तो वो अभी कुछ भी सीखी नहीं थी। ये जिस दिन आत्माएं ये सीख जाती हैं तो वो एक पायदान ऊपर चढ़ जाती हैं, और इसे कहा गया है कि उन्हें प्रारंभिक आत्माओं के एक बड़े समूह में शामिल कर लिया जाता है। यानी तब भी वो रहती तो प्रारंभिक स्तर की आत्मा ही है, बिगनिंग की ही आत्मा है, जिसका अभी पहला दूसरा तीसरा बर्थ है, है वो बिगनिंग की ही आत्मा, लेकिन बिगनिंग में भी एक स्टेप ऊपर चढ़ गई है। और आगे एक जगह पर डॉक्टर न्यूटन ये भी कहते हैं कि मैंने साधारणतः ये देखा है कि जो महत्वपूर्ण आध्यात्मिक घटनाएं हैं वो अक्सर तब घटती हैं जब आत्मा भूलोक पर अपना लगभग पांचवा जीवन व्यतीत कर चुकी होती है। यहाँ पर मैच्योरिटी आत्माओं की बात की जा रही है कि वो अक्सर एक पायदान चढ़ने में चार पांच जन्म ले लेती हैं। और ये जो थोड़ा वक्त होता है ना जिसमें आत्मा सिर्फ अपने लिए सोच रही है, किसी के प्रति कोई जिम्मेवारी नहीं, कोई आत्मिक लगाव नहीं, वो इस श्रेणी से जब बाहर निकल जाती है तब वो अपने आत्मिक समूह की कुछ जो उसके संबंधी हैं, उसके मित्र आत्माएं हैं, उनके ज़्यादा क्लोज आ जाती है। और जब इन ग्रुप्स का एक गठन होता है, क्योंकि आ, वो जो प्रारंभिक आत्मा है, जो उसके आसपास की जो उसके संबंधी हैं, जो उसके मित्र हैं, वो भी प्रारंभिक ही स्तर के होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो वो जो आत्माएं होती हैं उनका जब एक गठन होता है, इस तरह की आत्माएं जब एक दूसरे के करीब आती हैं, तब उनके एक आत्मिक समूह का निर्माण हो जाता है, जो उन्हीं के समकक्ष की आत्माएं होती हैं, उन्हीं के स्तर की आत्माएं होती हैं। क्योंकि ये तो हम जानते ही हैं कि आत्मिक समूहों में एक ही स्तर की आत्माएं होती हैं। ये बिल्कुल संभव नहीं है कि कोई आत्मा जो पांचवें स्तर की हो, उसका जो आत्मिक ग्रुप है वो पहले स्तर का हो और वो फिर पहले स्तर की आत्माओं के साथ रह रही हो, ये नहीं हो सकता। तो आत्मा का जो स्तर होता है उसी के मुताबिक उसके आत्मिक ग्रुप का स्तर होता है। और ये जो आत्मिक समूह होते हैं, जैसे एक आत्मा है, उसका रुझान, उसकी प्रेरणा, वो जो उसके पूर्व जन्मों के एक्सपीरियंस रहे हैं उनके ऊपर बेस्ड होता है कि उसका रुझान किस तरफ होगा, वो उसको कौन सी चीज़ प्रेरित करेगी, ये उसके पूर्व जन्मों के एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड करता है।
और ये जो आत्मिक ग्रुप्स होते हैं, इन इन ग्रुप्स का जो गठन होता है, ये बहुत सावधानी पूर्वक किया जाता है कि इस समूह के अंदर, एक आत्मिक ग्रुप के अंदर जितनी भी आत्माएँ हैं, वो एक दूसरे की जो व्यक्तित्व हैं, उनकी विशेषताओं के प्रति बहुत ज़्यादा संवेदनशील हो और उसके ज़रिए उन सबको सहारा मिल सके। कम शब्दों में कहा जाए तो जो प्रारंभिक स्तर की आत्माएँ होती हैं, वो आत्ममोहित आत्माएँ होती हैं। और वो सीखती हैं कि क्यों उन्हें दूसरी आत्माओं के साथ मिलकर काम करना है। जैसे एक बच्चा जब पढ़ने सीखने जाता है तो उसे एबीसीडी नहीं आती, उसे गिनती नहीं आती, उसे कुछ नहीं आता, वो अभी सीख रहा है। इसी तरह से एक आत्मा जब अपना पहला जन्म ले रही है, उसे आत्म संयम नहीं आता, उसे सबके साथ मिलकर चलना नहीं आता, उसके अंदर आत्मिक प्यार की वो जो सबके प्रति एक निश्चल प्यार है, उसकी कमी है। इन सब, इस तरह की और बहुत सी आत्मिक कमियाँ हैं, उनके ऊपर सुधार करते हुए वो सीढ़ी दर सीढ़ी आगे बढ़ती जाती है। और पहले जन्म का जो आधार है, वो भी वो किन गुणों के साथ पैदा हुई है, इसके ऊपर निर्भर करता है, क्योंकि उसका जब सृजन हुआ, तब भी उसके अंदर कुछ इंडिविजुअल गुण थे जिनके साथ उसने जन्म लिया। क्योंकि किस तरीके से एक आत्मा जब सृजनहार से अलग होती है तो वो अपने अंदर अलग अलग क्वालिटीज लेकर आती है और कुछ ऐसी भी होती हैं जो निषेचित ही नहीं होती, यानी उनका सृजन ही नहीं होता। उनके साथ क्या होता है, इस बारे में तो कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है, क्योंकि उन आत्माओं ने जब उनका निषेचन ही नहीं हुआ, उनका सृजन ही नहीं हुआ तो उनके बारे में कैसे जाना जा सकता है? लेकिन एक आत्मा जब सृजनहार से अलग होती है, किस तरीके से अलग अलग क्वालिटीज होती हैं, किस प्रकार से एक स्थान होता है जहाँ वो जैसे एक नर्सरी होती है छोटे बच्चों को रखने की, उस तरह का एक स्थान होता है, उससे निकलती है। इस पूरे प्रोसेस का वर्णन जैसे जैसे ये सीरीज आगे बढ़ती जाएगी, डिटेल में होता जाएगा। डॉक्टर ब्रायन वेस की रिसर्च पर आधारित Many Lives Many Masters की सीरीज़ अगर आप सुनना चाहते हैं, जहां हमें आत्मा और इस पुनर्जन्म के चक्र की एक बहुत, हम क्यों इस पुनर्जन्म के चक्र में हैं और किस तरीके से आत्मा की जर्नी चलती है, उसे समझने में हमें आसानी होती है। अगर आप उस सीरीज़ को सुनने की इच्छुक हैं तो मेरे दूसरे चैनल पाथ ऑफ हैप्पीनेस पर ज़रूर विजिट कीजिए, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट दोनों में दिया हुआ है। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में।